हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल the exam helper में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका जो esic udc और स्टेनो का जो एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है 19 और 20 मार्च को, उसका अब रिजल्ट कब तक आएगा। काफ़ी स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर हमारा एग्ज़ाम तो ओवर हो चुका है, अब हमें जो इसका रिजल्ट है वो कब तक देखने को मिलेगा, साथ ही साथ इसकी जो मेंस की एग्ज़ाम डेट है वो क्या रहने वाली है। तो पूरी ही डिटेल में हम यहाँ पर बात करेंगे, बिल्कुल फैक्चुअल आधार पर बात करेंगे 2019 के आधार पर। दोस्तों उससे पहले बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल के बटन को दबा दीजिए इसी तरह की और अपडेट को पाने के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि यूडीसी का जो एग्ज़ाम था वो 19 मार्च को हुआ, स्टेनो का 20 मार्च को एग्ज़ाम हुआ। अगर हम बात करें कि लास्ट ईयर की क्या सिचुएशन थी, तो 2019 में जब इसकी वैकेंसी निकली थी तो आपका जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था वो 14 जुलाई को हुआ था। कब? 14 जुलाई को एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ। ठीक 25 दिन बाद यानी कि 8 अगस्त को आपका इसका प्री का रिजल्ट देखने को मिल गया था। कब? 8 अगस्त को, यानी कि 25 दिन के अंदर अंदर, और आपका 1 सितंबर को इसका एग्ज़ाम लगा हुआ था। अगर इस सिचुएशन की बात करें तो आपका जो mains exam date expected है दोस्तों वो है आपकी 30 अप्रैल। 30 अप्रैल यहाँ पर आपकी जो मेंस की एग्ज़ाम डेट है वो एक्सपेक्टेड है। तो आपका जो रिजल्ट है और 19 मार्च को 20 मार्च को आपके एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके थे, तो 11 दिन हम यहाँ से ले और 5 से 10 दिन वहाँ ले, तो अप्रैल के 5 से 10 दिन, 5 से 10 तारीख के बीच में आपको डेफिनेटली आपका जो स्कोर कार्ड है यानी कि जो आपका रिजल्ट है वो देखने को मिल जाएगा। इसका स्कोर कार्ड भी आता है, साथ ही साथ पूरा रिजल्ट आता है कि किस किस का सिलेक्शन हुआ है, और रिजल्ट में ही आपको बताया जाता है कि किस किस के कितने मार्क्स हैं। पूरी डिटेल्ड में बात करेंगे जैसे ही इसका कोई अपडेट आएगा, तो उसके लिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। तो दोस्तों मैंने बता दिया मेंस की एग्जाम डेट जो है आपकी 30 अप्रैल है, साथ ही साथ रिजल्ट आपका 5 से 10 अप्रैल के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों और कोई अपडेट आएगी तो मैं तुरंत बता दूंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। चलिए दोस्तों इतना ही रखते हैं इस वीडियो, बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।